तो यहां पे ना हमने सेंटा के फुट्प्रिट्स बना दिये हैं ताकि अद्वी को सुभा उठके तगे कि सच में सेंटा है मुसली क्या होते कि सेंटा चिमनी के थ्रू आते हैं तो वह अनोर्थ पॉल से आरही है इसलिए जनौ स्टैपस कैसारय और आक चली में अपर कहने पीने वाल के लिए हैunk कुछ सेट हो गया है अब यह बस एक थैंक यू कार्ड यहाँ पे लिखना है क्योंकि अल्वी ने ड्रॉइंग बनाई है सेंटा के दिए तो उसे पक्का लगे कि हाँ सच में सेंटा आए है और टाइम दिखा दू टाइम हो रहा है साड़े ग्यारा फिल्हाल अब हम मिलेंगे आप से सुभा के टाइम गिफ्ट्स अनबैक करने के लिए ठीक है क्रिस्मस देग गुट नाइट गुट मॉनिंग एब्रिवन नमस्कार सलाम सच्रिया काल वेलकम बैक तो दीप सॉल इंवन चैनल आशा करती हूँ कि आप सब लोग बिलकुल ठीक ठाक होंगे मेरी क्रिस्मस तू आल अफ यू और तुलसी दीवस की आप सब को बहुत बहुत शुब कामना है बैल्स वो रिंगो ने शुरू हुई थी चर्च की हमारी घर के पास ही एक बहुत बड़ा कैथलिक चर्च है बहुत सुन्दर है वहां का इंफ्रस्ट्रक्चर जब सब कुछ नॉर्मल होगा फर शूर आप लोगों को जुरू करती हूँ और आप लोगों को पांने उन तो फिर मुफफट ऊंछा टोप साइ क्योंकि सब कुछ बंद है ना कोई लोकल ट्रेन है ना बसे नथिंग इस जस लाइक जैसे कर्फ्यू लगा हुआ हो ना हमेशा ऐसे ही होता है चलो अंदर चलते हैं चाय पीते हैं ताइम जो है वो हो रहा है साढ़े आठ साढ़े आठ बज़ हम चाय ले रहे हैं और बल की एवाजा लोगाओ P literally सिर्फ उरह जए लेग्छось was यह लो गार कुष हुँआ now look लाँभी जट्रएस से ंड़ी करें लो जटराइस हमदू हम धितर क्होत फुप Walker कि ही फुथर प्रेट just के फुट के अन्टीझ पाँ परेंड़ एत्शी और जोन एक्रदा एमृट प्रेय जिन दोच्ट क Aegison अक्रदी आड्ठी लिधि की ल loft्रेंड और इसे कि मुल्सिक अ एत्लाँ ले यह राव सुछी लेखर परफ दोख्ट है I've got few of these I can like marbles too I think you'll go you'll be nice friends with memory who's my favorite one does anybody notice there's chocolates on the mountain there's actually a bear on it that's a secret hidden thing in the logo really yeah stop trying to walk ooh gummy bear I haven't had gummy bear in a long time ooh gold bears yes gummy bear yay melon ooh what is this संटा और देख। गुटली तेख। अबाइप पिक अबसेंट अबसे अबसे श्याइब इस अबसे अबसे कोसी यज़ उडिकालो जली तेख। चुलाट कीज अबसे बसे लिए वे बसे लिए आपिछ if I see on these... okay... I have chocolate what is this mysterious box we might see? our thing is okay let's take that first glitter one okay your first ever nail paint okay not very normal for me to get nail paint याईस मां यहाईसों यहाईस जाुक अचानलाकर? यह तो अजर रही बिदानल नहें? वाई व्लत सब दे अपने अ texto में गिजिए जात खटनलre कि रहाईसों I can only see what this mysterious box is it's very, it's very mysterious la mode what's this? this is beautiful! are those diamonds? I don't wear this now wait Papa will take it why will you take something? I got my big chocolate coins chocolate, look and I got gummy bears and my chocolate coins and my chocolate Santa thank you you're welcome something pen and pencil show here you're welcome you're welcome you're welcome you're welcome oh king of the sofa king of the sofa king of the sofa I'm scared I'm scared I'm not keeping this I'm not keeping this and where are you? let's do this more first गई उतना कि औा दो फूच कहां морel ज सेफिना यूच आख तोर ई और फ्रवार स्वार्प्रप्रप्रप्रेजिस के लिए प्रक्राइपिता है कि कि उनकी नहीं है? इसे बडिए खिर ज्रासुनों! कि में हलोपन... कि एखे खिर विए यह बोक! एखे खी विए टॉक! अटॉक झालकी एखेवा! Like, so many math questions HAHAHAHA It's not for that I'm guessing it for drawing, okay That's what I'm gonna be using it for, drawing Okay, are you packing solid, are we? on it and here is the You want to draw some things? बिलने की लाए कि रिली करने है यह सित्ट जा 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 जरी जुट है इसक्षोप लुब्राटह कि आप लैसा है अ हम एट लुब के से लुब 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 लुबू, लगजगी जा लुब भीज़ इसका है मारका ? खुल, उपी वोड़ और खुल उपाट नपश खुल नपी घ्यों पुल अड़ बुल मारकास अड़कास पर जब खुल अर्द्वी को पत्थरों का इतना शौक है वो जहां भी जाती है नए नए पत्थर कलेक्ट करती है भगवान हम दुखी हो गथे तो उसके लिए ये पत्थरों का सेट ले किया एक तो उसके ले एप्त्थरों के लिएड गवी क्या ऑनला इक लीए फीजक्ट की गवान दीए करती है तो ये इसका सबसे इंपोर्टन गिफ्त था उसके लिए स्टों सोड़र की ये प्रफुट्स प्रफुट्स लिया है। अर चाजू है और अभी वह केक की तयारी कर रही हूँ तो यहां पे ना मैंने थोड़े से ड्राइफूट्स ली हैं, काजू है, बदाम है, पिस्ता भी ले सकते हो आप लोग और अगर आपके पास काफी सारे नट्स होना जो भी नट्स अवेलिबल होना आप वो यूज कर सकते हैं इस वाले केक में तो मैं काइंड ओफ लेकिन मेरे लेते हैं मैंने और सुभा किया मैंने यहां पे क्रैनबैरी मेरे पास थोड़ी सी और ठोड़ी सी सुलताना थी जो मुनक्का होती है तो उनको मैंने तो बेसिकली क्या होता है, कि वाइन में इनको सोख करके रखा जाता है कुछ लोग मुल्ट वाइन जो होती है न वो यूज करते है तो प्लम्केक की जो खुश्बू होती है न वो ड्राइफ रूट्स की न वो अलगी क्रिस्मसी स्मेल होती है तो मैं इसको शलॉर में सोग करका तैसे रेंडम्ली मैंने डाल दिया होगा वन फोर्थ कप के क करीब और हैंडफुल मैंने यह सारी चीज ली थी तो यह न सौफ्ट हो जाती है बहुत अच्छे से अच्छे से अच्छा जो जो ड्रिंक थी मेरी वो फिजी थी थोड़ी लेकिन इतनी देर बहार रखने के बाद उसका इतना सोड़ा है वो उड़ किया है तो आप इस तर अब युज आपको रखना है तो थोड़ी सी वाइन में रेड वाइन जो होती है या फिर मुल्ड वाइन जो होती है उसमें सौक कर रखते इसको थोड़ी देर के दो गंटे के लिए आपको रखना है और जो भी नटसों आपके पास वो आपको चॉप कर रख ले और यहां मैंने पूरी दुकान सजाई भी अचली देखो सारा समान जो है वो मैंने निकाल के रखा हुआ है जो भी मुझे चाहिए केक बेकिंग में तो फटाफट जो है वो केक बेक करना शुरू करते हैं अभी जो है वो थोड़ा से ताइम लाइक केक बेक होता रहेगा उसके बाद स्टाइल में तो यहां पर मैंने झाल दूद लिया है यह जो से 5 कप के करीब लिक्विद है तो थोड़ा से बटर मिल्क भी है कल अगर आपने व्लोक देखा होगा तो और भी आपने बटर मिल्क निकला था तो थोड़ा सा वो था और 2 क कश पूरा करने के लिए मैंने इसके उससे क्या होगा कि यह हमारा प्रॉपर बटर मिल्क तयार हो जाएगा जो भी हमने एक्सेस दूद लिया था तो अगर आपके पास बटर मिल्क नहीं है तो आपको डीड़ कप दूद लेना है और उसमें एक टेबल स्पून आपको यह डिस्टल्ट विनेगर एड करना है और उससे हमारा बटर मिल्क तयार हो जाएगा तो इसको हम साइट पर रख देते हैं और बाकी के जो हमारे वेट इंग्रीडियंट्स है उनके उपर काम करना शुरू करते हैं तो सबसे पहले मैं ओल एड करी हूँ आप चाहे तो मेल्टेट बटर भी ले सकते हैं तो हाफ कप हम और मैंने या पर रेप सीड ओल लिया है आप अलिव ओल भी ले सकते हैं जो बेकिंग या कुकिंग के लिए यूज होता हो और कोई और भी रिफाइंड आप ले सकते हैं या फिर मैल्टेट बटर बस सरसो का तील ना ले उसकी जो हो डिफरेंट सी स्मेल होती है इसके बाद इसके बात इन दौनों चीजों को हमें अच्छे से व्िस्क करना है जबżyn को Muhanna हो जाइब तो इसको एकशे से रही है और सी सभी कर लेती हो मैं तो मैंने या तुछे से मिक्स कर लिया है थोड़ी सी चीदी हमारी हमारी हमें पर沒有 हो गही है और यह हल्काना सा फीलपी सवह र तो बटर मिल्क तयार है, तो बटर मिल्क डाल के अब इसको बिलकुल अच्छे से विस्क करेंगे, आप चाहें तो एलेक्रिक वाला जो है विस्कर वो भी यूज कर सकते हैं, हाथ से भी होई जाता है, सब के पास वो मशीन होती नहीं है, तो इसलिए मैं कोशिश करती हूँ कि आपको बिलकुल मैनुल तरीके से ही चीजे दिखाऊं हाला कि मेरे पास है वो मशीन, लेकिन मुझे रहता है कि जो नहीं, जिनके पास नहीं होती फिर बहुत सवाल आते हैं, तो इस तरह से आप हाथ से भी विस्क कर सकते हैं, नॉर्मल जो विस्काती है उससे भी, तो अब उनको एड़ करके और हलका साई हमें मिक्स करना है तो जितने भी वेट इंग्रीरियंस हैं उनका काम हो चुका है अब हम इसमे अपने ड्राइट करेंगे तो सबसे पहले हम इसमें मैदा एड़ करेंगे तो दो कप में यहाँ पे मैदा एड़ करने वाली हूँ आप चाहें तो गेहूं का होल वीट फ्लार जो होता है न वो भी यूज़ कर सकते हैं जिससे आप रोटिया बनाते हैं अगर आपको और हेल्दी बनाना है यहाँ पर मैंने 2 cup मैदा एड़ किया है और इसके बाद हम बेकिंगाल और बेकिंग पाउड़ करेंगे तो यहाँ पे गया हमारा एक टी स्पून बेकिंग पाउडर और इसके साथ जाएगा फाफ टी स्पून बेकिंग सोडा ये बेकिंग आयल में आपको मिल जाते हैं इसके साथ इसको एक्स्ट फ्लेवर देने के लिए मैं इसमें अच्छी खुछ्बह आती है तो वह मैं इसके अंदर एड कर रही हूं और इसके बाद हम थोड़ा सा इसके अंदर नट मेग डाल एगे तो यह मैंने नट मेग डाल दिया है ज्यादा नहीं डालना है, लाइक 1-8 टी-स्पून के करीब और इसके बाद इन सारी चीजों को हम छान लेते हैं और मैंने अभी ध्यान दिया कि जो मैंने लिया था ना बेकिंग सोडा के लिए स्पून वह 1-4 टी-स्पून वाला था तो वह 1-4 टी-स्पून हमको चाहिए तो मैं यह और एड कर रही हूं तो मुझे ध्यानी लगा, मुझे लगा कि हाँ वो half teaspoon वाले बट वो one fourth था तो चलिए अब इन सारी चीजों को हम अच्छे से छान लेते हैं तो यहाँ पे सब कुछ मैंने छान लिया है इसके बाद मैं इसमें बिल्कुल थोड़ा सा salt एड कर रही हूं तो यहाँ पे पेंची डालने आपको like one eighth teaspoon के करीब और अगर आप salted butter ले रहे हैं तो फिर आपको salt डालने की जरुरत नहीं है मैंने यहाँ पे क्योंकि oil लिया है तो इसलिए में थोड़ा सा salt डाल रही हूं इसके बाद whisk को हम यहां से हटा देंगे और इसके place पर हम यूज करेंगे अपनी कोई भी spatula और cut and fold वाले method से हमें इसको अच्छे से fold करना है rigorously हमको इसे mix नहीं करना है अगर आप यहाँ पे भी electric beater या whisk से करेंगे तो जितनी भी aeration हुई है वो सारी निकल जाएगी और आपका cake जो है वो fluffy नहीं बनेगा तो हमें इसको cut and fold वाले method से ही fold करना है तो चलिए इसको fold करते हैं तो यहां पे हमने इसको इस तरह से fold कर लिया है तो देखें कितनी अची सतरह से थोड़ी सी thin इसकी consistency होनी चाहिए बहुत जादा thick नहीं होना चाहिए इस तरह से thin तभी यह बहुत जादा soft बनेगा इसके बाद जो भी dry fruits हो आपके पास जो आपने finely chop कर करके रखे हैं आपको वो add कर देने हैं इसके अंदर और हमारा जो केक है वो almost batter उसका ready हो गया है अब बस हमें इसको bake करना है अगर आप कढ़ाई में करना चाहे तो लग जाता है और अल्मोस्ट एक घंटा कढ़ाई में इतनी quantity को bake होने में और अगर आपके पास oven है तो आपको में इसको बेक करना है मैं इसको अपनी केक फैक्टरी में बेक करने वाली हूँ तो वो automatic अपने आप ताइम दे ले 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 अराउंड लाइक मेर ख्यासे 35 मिनिट्स है इस वाले केक के लिए बद आपके पास नॉर्मल जोवन है तो तेंप्रेचर वगेरा सब मैंने आपको बता दिया आप उस हिसाब से बनाई है तो यहाँ पे बैटर हमारा रेडी है बस अब मैं इसको केक टिन में डाल के और इसको बेक होने के लिए रख देती हूँ बता ऑंपको है अबोडो जार इस कुषक प्सक्तार में और लग खशे ही तो तेंड़ में तो फ़े राष्वक्तार भाज़ जायए सक्शने सार्णिश को अबिस्य है उस तो को कि उस्वार रहाँ content तो केक बहुत ज्यादा टेस्टी बनाया आप लोग जरूर ट्राइ करना इस वाली रेसिपी को बहुत सिंपल है और इसमें बहुत सारी चीजे आप एक्स्ट्रा भी एड कर सकते हो लाइक जितने भी नट्स हो आपके पास वह आप एड कर सकते हो बैरी इस जितनी हो तूटी- पाउडर, लिक्विड और आटा वह कितना डाला है आपने बाकी टॉप आप किसी भी चीज से कर लो तो बहुत फलफी और बहुत अच्छा कोई नहीं कहेगा कि यह एगलेस है बहुत टेस्टी केक बनाया अच्छा इस व्लोग को मैं यहीं पर एंड करती हूँ अगर मैं श जो है जो अगली बात होती है वो पिछली बात से connected होती है तो कुछ भी अगर कट करती हूँ तो वो मैस हो जाता है तो इसलिए इस वाले व्लोग को यहीं पर आयन करती हूँ लेकिन अभी शाम तक मैं record करने वाली हूँ तो इस व्लोग का second part भी आएगा जिसमें बहुत सारी मस्ती धमाल होने वाला है पार्टी होने वाली है तो कल का व्लोग बल्कुल भी मिस मत करना और आज का व्लोग अगर पसंद आया हो अद्वी के excitement और हमारे presents जो हमने उसको दिये जो हमें मिले अगर आपको पसंद आए है तो प्लीज इस वीडियो को एक लाइक जरूर दे द आपको अख्यादा दwashलो आपकली नॉल्एन आपको िरना नांस करना आपको स्हो अंगर. प्लीजडिस केनुकत वाली है. कन देगी